हलो फ्रेंड्स कसे हैं आप सब मैं हूँ विश हुआ तो जब हम Microsoft Excel पर काम कर रहे होते हैं तो जब हम इंटरप्रस करते हैं तो आपने देखा होगा करसर जो है वो नीचे मूव करता है जैसे कि यह देखिए चली शुरू करते हैं आज का वीडियो तो देखिए राइट साइड में करसर मूव करें इसके लिए इस सेटिंग को करने के लिए हमको जाना है लेफ्ट हैंड साइड में फाइल टैब में इस पर क्लिक कर दीजे तो नीचे आपको बहुत सारे option मिलेंगे जब आप एडवांस के option पर क्लिक करेंगे तो right side में कुछ ऐसे option मिलेंगे यहां पर देखिए पहला ओल option आपको यहां पर दिखा रहा है आफ्टर प्रेसिंग इंटर मूव सेलेक्शन तो यहां पर देखिए डाउन सेलेक्षन है यहां पर क्लिक करिए और यहां से आप right select कर लीजिए आप और left भी select कर सकते हैं तो हमने आप right selection कर दिया उसके बाद यहां से okay पर क्लिक करना न भूलिएगा अब देखिए जब हम interface करेंगे तो यह जो cursor है वो right side में move करेगा झाल